अस्सलाम वालेकुम जी। तो यूएक्स रोल्स समझने के बाद it's very important कि हम यूएक्स प्रोसेस को भी अंडरस्टैंड करें कि अगर आप स्क्रैच से एक वेबसाइट या मोबाइल एप्लीकेशन डिज़ाइन करने जा रहे हैं तो आपका क्या प्रोसेस होना चाहिए ताकि आप एक सक्सेसफुल प्रोडक्ट डिज़ाइन कर सकें। तो इसमें हमारे पास छः इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। द फर्स्ट वन इज़ जो कि हम इस लेसन में डिस्कस करेंगे, that is company and industry research. ठीक है, अब ये जो प्रोसेस है ये सारे प्रोजेक्ट्स के लिए डिफरेंट हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि आपने हर प्रोजेक्ट के लिए सेम प्रोसेस रन करना है। फॉर एग्जांपल आपके पास एक प्रोजेक्ट आता है, उसमें सिर्फ़ और सिर्फ कुछ डिज़ाइन के इश्यूज़ हैं, वो प्रोडक्ट ऑलरेडी बन चुकी है, आपने उसके इश्यूज़ को रिजॉल्व करना है, तो आप उसकी टेस्टिंग से स्टार्ट कर सकते हैं और उस प्रोजेक्ट को वापस विजुअल डिज़ाइन में लेके जा सकते हैं और उसके बाद दोबारा से टेस्टिंग करके उस प्रोजेक्ट को आप एंड कर सकते हैं। लेकिन आपके पास एक ऐसा क्लाइंट आता है जिसको बिल्कुल स्क्रैच से डिज़ाइन चाहिए, तो फिर आप रिसर्च से स्टार्ट करेंगे, user research, उसका आर्किटेक्चर डिज़ाइन करेंगे और बाकी स्टेप्स आप फॉलो करेंगे। ठीक है, तो हर प्रोजेक्ट के लिए ये प्रोसेस डिफरेंट हो सकता है। तो आपने ख़ुद डिसाइड करना है कि किस तरह का प्रोजेक्ट आपके पास आ रहा है और आपने उसका प्रोसेस कैसे स्टार्ट करना है, कहाँ से स्टार्ट करना है। लेकिन हमें इन सारे स्टेप्स का पता होना चाहिए कि इन सारे स्टेप्स में क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है और हमने किस तरह से कोई स्टेप रन करना है। तो यहाँ पे अगर हम स्टार्ट करें company and industry research, तो इसमें सबसे पहली चीज़ है ब्रांड। तो ब्रांड को हम ऑलरेडी एक एक मॉड्यूल में डिस्कस कर चुके हैं जहाँ पे हमने लोगो डिज़ाइन को डिस्कस किया था कि what the brand is. So brand एक इमोशनल अटैचमेंट है कस्टमर्स की, यूज़र्स की उस कंपनी के साथ, और जब भी उस कंपनी का नाम उनके सामने लिया जाता है तो उस कंपनी के लिए what they feel that is all about the brand. जैसा कि हमने एप्पल की एग्जांपल ली, कोका कोला की एग्जांपल ली, तो एप्पल की प्रोडक्ट्स जो ख़रीदता है वो एक लाइफस्टाइल है जो एप्पल उनको प्रोवाइड करता है। इसके अलावा जो कोक है वो अपने आप को रिप्रेजेंट करते हैं that they brings joy to the people, तो दिस इज़ देयर ब्रांड. इसके अलावा एक बड़ी इंपॉर्टेंट एग्जांपल है कि अगर एक एयरलाइन पे हम कोई टिकट बुक करने जाते हैं and we are unable to book a ticket किसी इश्यूज़ की वजह से उनकी वेबसाइट के ऊपर, तो अगर एक एयरलाइन कंपनी अपनी वेबसाइट को फिक्स नहीं कर सकती तो how they can fix their services and how they can fix their planes. तो यहाँ पे हम ब्रांड के अंदर वो सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो ब्रांड को जानने के लिए आप जिस कंपनी के लिए काम करने जा रहे हैं तो इसके लिए एक सेट ऑफ क्वेश्चंस हैं, आप इन सेट ऑफ क्वेश्चंस को गो थ्रू कर सकते हैं।
आप जिस क्लाइंट के साथ काम पर कर रहे हैं, कंपनी के साथ काम कर रहे हैं, तो यू शुड नो कि उसका बिज़नेस क्या है, वो बिज़नेस कैसे करता है, उसके कस्टमर्स कौन से हैं, वो आपके साथ मिल के किस स्पेसिफिक प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहता है, ठीक है। इसके अलावा यूनिक स्टोरी या यूनिक आइडिया क्या है उसके बिज़नेस के लिए, और मज़ीद आप उससे पूछ सकते हैं कि what are the words, adjective और फ्रेजेस जो कि उसके ब्रांड को एक्सप्लेन मज़ीद कर सकता है। तो अगर आप ब्रांड को जानना चाहते हैं तो इसके लिए ये सेट ऑफ क्वेश्चंस हैं, आप इन क्वेश्चंस को गो थ्रू कर सकते हैं and you can know about कि what that company is all about. इसके बाद एक सेकंड बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है द कल्चर। और कल्चर एक्चुअली किसी भी कंपनी के बिलीफ्स और बिहेवियर्स हैं। जैसा कि फ़ोटोशॉप में आते हैं, कल्चर को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। कल्चर एक ऐसी चीज़ है जो कि कंपनी वक्त के साथ डेवलप करती है। आ, कभी भी ऐसा नहीं होता कि किसी कंपनी में अनाउंसमेंट हो और वो अनाउंस करें कि आज से हम अपना एक नया कल्चर स्टार्ट करने लगे हैं। Yes, they can define the rules and regulations, लेकिन कल्चर डेवलप होते टाइम लगता है। जैसा कि अगर किसी कंपनी में सूट और टाई पहन के वर्कर्स आते हैं और का के काम करते हैं, तो ये सूट एंड टाई उनके प्रोफेशनलिज्म को डिपिक्ट करता है, उनके प्रोफेशनलिज्म को रिफ्लेक्ट करता है। या किसी कंपनी में शॉर्ट्स पहन के और फ्लिप फ्लॉप्स पहन के काम किया जाता है and they do not they do not mind, तो ये भी उस कंपनी के कल्चर को रिफ्लेक्ट करता है। लेकिन इसमें कोई भी अच्छा या बुरा नहीं है, ये एक कंपनी का कल्चर है। इसके अलावा अगर आप किसी कंपनी के साथ इंटरेक्ट करते हैं और ईमेल्स के थ्रू इंटरेक्ट करते हैं तो वो, वो ईमेल कितनी फॉर्मल है, ठीक है, फॉर्मल ईमेल्स, वो उसकी एंडिंग या स्टार्टिंग कैसे करते हैं, ये सारा कुछ भी किसी कंपनी के कल्चर को डिफाइन करता है। इसी तरह ईमेल्स के अंदर क्या स्माइलीज़ का इस्तेमाल किया जाता है, क्या एक्सक्लेमेशन मार्क का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, तो ये भी किसी कंपनी के कल्चर को रिफ्लेक्ट करता है। तो किसी भी कंपनी के कल्चर को जानना बहुत ज़रूरी है, so that we should know कि हम जो भी प्रोडक्ट डिज़ाइन करने जा रहे हैं वो हमने उसके कल्चर के अकॉर्डिंगली उसको डिज़ाइन करना है। कंपनी के जो भी टच पॉइंट्स हैं they should match with the overall culture of the company, ठीक है। टच पॉइंट्स में क्या चीज़ें आ जाती हैं? टच पॉइंट्स में ईमेल्स आ जाती हैं, ठीक है। टच पॉइंट्स का मतलब है कि जिस मीडियम के थ्रू कोई भी बंदा इस कंपनी के साथ इंटरेक्ट करता है, ठीक है, ईमेल्स के थ्रू इंटरेक्ट करता है, तो ईमेल्स में उसकी स्टार्टिंग एंडिंग कैसे होती है, वो स्माइलीज यूज़ करते हैं या नहीं करते, तो ये सारी चीज़ें डिफ़ाइन करती हैं उसके कल्चर को। इसके अलावा आप किसी भी कंपनी की वेबसाइट को विज़िट करते हैं तो वेबसाइट कैसी है, उसमें फ़ॉन्ट्स कैसे यूज़ हो रहे हैं, उसमें कलर्स कैसे यूज़ किए गए हैं, तो ये सारी चीज़ें भी किसी कंपनी के कल्चर को डिफ़ाइन करती हैं। इसके अलावा एक आप किसी भी कंपनी की प्रेजेंटेशन देख के भी ये जान सकते हैं कि उस कंपनी का कल्चर कैसा है। जैसा कि हमारे पास एक एग्जांपल है कि किसी जगह पे एक प्रेजेंटेशन दी जा रही थी, राइट? तो उस पूरे इवेंट के अंदर कुछ ऐसे लोग भी थे जो कि उस कंपनी के एक्स एम्प्लॉयज़ थे और वो बखूबी वाकिफ़ थे उस कंपनी के कल्चर के साथ। लेकिन प्रेजेंटेशन के अंदर जो फ़ॉन्ट्स यूज़ किए जा रहे थे वो बड़े फ़न फ़ॉन्ट्स थे, स्माइलीज़ का इस्तेमाल भी हो रहा था, लेकिन दे नो कि इस कंपनी का जो कल्चर है वो बहुत रिजिड है, बहुत प्रोफेशनल है, सूट एंड टाई पहन के लोग आते थे। सो ये फ़न फॉन्ट्स और smileys, the use of the fun fonts and smileys in presentation, ये इस कंपनी के कल्चर के साथ मैच नहीं करते। तो अगर कोई प्रेजेंटेशन भी डिज़ाइन की जा रही है, it's very important to know कि उस कंपनी का कल्चर क्या है और उसके हिसाब से आपने सारी चीज़ें डिसाइड करनी है। तो अगर कल्चर के हवाले से आपको क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं तो there are set of questions, जैसा कि how do employees act at work, what are common behaviours both good and bad, what does this company means to employees, would employees go somewhere else if they could, employees कहीं जाते हैं तो कहाँ जाते हैं, और मज़ीद हमारे पास क्वेश्चंस हैं। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट चीज़ है जी रेपुटेशन। तो reputation is directly linked to the brands, कि लोग इस कंपनी के बारे में क्या राय रखते हैं, so that will define the reputation of that company. अब जब भी हम यूएक्स अप्रोच यूज़ करेंगे तो हमने ये देखना है कि हम जिस कंपनी के लिए, जिस क्लाइंट के लिए काम कर रहे हैं, उसकी मार्केट में रेपुटेशन कैसी है। क्या उसकी रेपुटेशन है ही नहीं क्योंकि वो अभी स्क्रैच से स्टार्ट कर रहे हैं, तो हम फिर कोशिश करेंगे कि हम उसको इस तरह से लेके चलें कि वो एक ट्रस्ट बिल्ड करे यूज़र्स के लिए, कस्टमर्स के लिए, जो कि उस प्रोडक्ट्स को यूज़ करेंगे, उस वेबसाइट को यूज़ करेंगे। और अगर उस कंपनी की, उस स्पेसिफिक ब्रांड की रेपुटेशन मार्केट में बुरी है तो फिर हम यूएक्स अप्रोच कुछ इस तरह से लेके चलेंगे कि हम कस्टमर्स का जो ट्रस्ट है उसको वापस गेन कर सकें। और अगर कोई वेल रेप्यूटेड कंपनी है तो हमने उसकी रेपुटेशन को मेंटेन भी करना है और उसको इम्प्रूव भी करना है। सो रेपुटेशन फाइंड करना इट्स वेरी इंपॉर्टेंट ताकि हम उसके हिसाब से उसके यूएक्स प्रोसेस को लेके चलें। तो रेपुटेशन जानने के लिए आप इन सारी चीज़ों से किसी भी कंपनी की रेपुटेशन जान सकते हैं कि वो कस्टमर्स के ऊपर उनका क्या फोकस है, वो प्रोडक्ट की क्वालिटी या सर्विसेज की क्वालिटी के ऊपर कितना फोकस करते हैं, वो क्या उनकी प्रोडक्ट पे रिलाई किया जा सकता है। तो ये वो सारे क्वेश्चन हैं जिनसे हम जान सकते हैं कि किसी भी कंपनी की रेपुटेशन कैसी है मार्केट के अंदर, ताकि हम उसके हिसाब से अपनी यूएक्स अप्रोच को लेके चल सकें। उसके बाद हमारे पास नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है जी द industry news.
तो इंडस्ट्री न्यूज़ में हम देखेंगे that what's going on in the market, ठीक है, मार्केट में क्या चल रहा है, मार्केट में ट्रेंड्स किस चीज़ के हैं। अ, अगर कोई फूड इंडस्ट्री में हम काम कर रहे हैं जो कि हमारा क्लाइंट है, अ, तो फूड इंडस्ट्री में क्या मोबाइल एप्लीकेशंस के थ्रू ऑर्डर्स गेट किए जाते हैं, अ, या कोई और तरीका है जिससे ऑर्डर्स गेट किए जा रहे हैं, और इसके अलावा कस्टमर्स किस चीज़ को प्रेफर कर रहे हैं, ठीक है, फूड इंडस्ट्री के अंदर। तो ये हमारी जो रिसर्च है वो सारी इसके ऊपर भी बेस हो सकती है। अ, जैसा कि अगर हम कॉफ़ी इंडस्ट्री की बात करें तो कॉफ़ी इंडस्ट्री के अंदर हेल्दी लाइफस्टाइल को अडॉप्ट किया जा रहा है, हेल्दी जो प्रोडक्ट्स हैं, कॉफ़ी प्रोडक्ट्स, उनको अडॉप्ट करने की कोशिश की जा रही है और इसी को कस्टमर्स प्रेफर करते हैं। इसके अलावा पॉसिबिलिटी है कि आप जिस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं उसमें कस्टमर, अ, फ़ोन के थ्रू ही एंगेज रहने की कोशिश करता है, जैसे कि सोशल मीडिया है, अ, तो सोशल मीडिया अगर आप एक वेबसाइट बनाने जा रहे हैं तो people love to engage with their social circle using their phones. तो बजाय कि आप एक वेबसाइट डिज़ाइन करने जाएं या कोई डेस्कटॉप एप्लीकेशन डिज़ाइन करने जाएं, आपको पता होना चाहिए कि ट्रेंड इस वक्त फ़ोन का है and people prefer to use phones, तो definitely you will go with the mobile application. इसके अलावा जी मे बी पॉसिबिलिटी है कि फूड इंडस्ट्री के अंदर ट्रेंड ये है कि customer prefer to customize their food. जैसा कि अगर कोई ब्रेकफास्ट है तो ब्रेकफास्ट ऑप्शन दी जा रही है कस्टमर्स को कि वो ऑनलाइन अपना ब्रेकफास्ट कस्टमाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो डिपेंड्स अपॉन आप किस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, so you will have to go through all the market research, industry news क्या है। तो इंडस्ट्री न्यूज़ जानने के लिए मैं आपको कुछ वेबसाइट्स रिकमेंड कर देता हूँ। The first one is the Industry Week. यहाँ पे आपको कुछ मार्केट ट्रेंड्स मिल सकते हैं, मार्केट रिसर्च आप कर सकते हैं। इसके अलावा ब्लूमबर्ग है, यहाँ पे जाके आप जान सकते हैं कि डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ में इस वक्त क्या चल रहा है, कौन से ट्रेंड्स हैं और कस्टमर्स किन ट्रेंड्स को फॉलो कर रहे हैं और किसको प्रेफर कर रहे हैं। इसके अलावा हमारे पास third one is Market Watch, इसमें भी जाके आप मज़ीद इन्फॉर्मेशन गेट कर सकते हैं, ठीक है। So industry news is very important because ये डिसाइड करेगी कि आपने किन टेक्नोलॉजीज़ को अडॉप्ट करना है, आपने किस तरह के बिजनेस मॉडल्स को अडॉप्ट करना है। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट चीज़ है that is the competitors. और competitors के लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आपके competitors क्या कर रहे हैं। तो जब आप industry research करेंगे तो आपको अपने competitors का भी काफ़ी हद तक अंदाज़ा हो जाएगा। आपने competitors के लिए ये भी देखना है कि उनको किस चीज़ में ज़्यादा एज है। जैसा कि पॉसिबिलिटी है कि आप जिस इंडस्ट्री में काम करने जा रहे हैं, your competitors has recently launched a mobile application for their customers, तो you should know about it. और बिल्कुल इसी तरह जैसे कि हमने ब्रेकफास्ट की एग्जांपल दी कि अगर कोई फूड इंडस्ट्री है, कोई फास्ट फूड रेस्टोरेंट है और वो ब्रेकफास्ट कस्टमाइज़ करने की ऑप्शन दे रहा है अपनी वेबसाइट के ऊपर, मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर, तो you should know about it. लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि जो फीचर्स, जो फैसिलिटीज़ आपका कंपेटिटर प्रोवाइड कर रहा है आपने भी सेम वही प्रोवाइड करनी है, but you should be very innovative when competing with your competitors.
इसके बाद हमारे पास लास्ट है जी the how business is run, और ये चीज़ हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि business is one of the pillar of UX। तो आपने ये डिसाइड करना है कि आप जिस एप्लीकेशन पे काम करने लगे हैं, किसी वेबसाइट पे काम करने लगे हैं, बिजनेस मॉडल क्या होगा आपकी प्रोडक्ट का, ठीक है। तो बिज़नेस मॉडल में मे बी पॉसिबिलिटी है कि आप अगर कोई एप्लीकेशन डिज़ाइन कर रहे हैं तो आप उसमें इन ऐप परचेज़ को इंक्लूड करें, ठीक है। इन ऐप परचेज़ का मतलब ये है जैसे आप कोई गेम खेलते हैं ऐप स्टोर से या प्ले स्टोर से डाउनलोड करके, और फॉर एग्जांपल आपके कॉइन्स ख़त्म हो जाते हैं, तो कॉइन्स मज़ीद ख़रीदने के लिए या तो आप इंतज़ार करें या आप अपना डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड एंटर करके मज़ीद कॉइन्स ख़रीद सकते हैं। तो this is one of an example of in app purchase. इसके अलावा आपका बिज़नेस मॉडल ये भी हो सकता है कि आप कोई मंथली सब्सक्रिप्शंस के थ्रू बिज़नेस जनरेट करें। जैसे कि अगर आप कोई नेटफ्लिक्स की सब्सक्रिप्शन परचेज़ करते हैं तो actually what are the business model is, monthly या ईयरली सब्सक्रिप्शन की बेसिस पे द नेटफ्लिक्स अर्न्स, ठीक है। इसके अलावा और भी बहुत सारी एग्जांपल्स हो सकती हैं। इसके अलावा जी हमारे पास आप अपनी एप्लीकेशन के ऊपर या वेबसाइट के ऊपर कोई प्रोडक्ट सेल करते हैं, उसके थ्रू भी बिज़नेस जनरेट किया जा सकता है। आप अपनी वेबसाइट या मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर कोई एड्स प्लेस करते हैं, उससे भी बिज़नेस जनरेट किया जा सकता है। आप किसी प्रोडक्ट को या सर्विस को प्रमोट करते हैं किसी और कंपनी की, तो आप उनसे भी कमीशन चार्ज कर सकते हैं और परसेंटेज अपनी रख सकते हैं। So how your business is gonna work, ये भी आप डिसाइड करेंगे जब आप रिसर्च कर रहे होंगे। मज़ीद यूएक्स प्रोसेस की डिटेल्स को हम देखेंगे नेक्स्ट लेसन में। See you in the next lesson. Thank you so much.